अस्सलाम डियर स्टूडेंट्स, क्लास नाइन की केमिस्ट्री में आज हम unit eight chemical reactivity start करेंगे। आज का हमारा टॉपिक है metals and electropositive character of metals and non metal. Students, metal क्या होते हैं? मेटल को डिफाइन करने से पहले थोड़ा सा हम एलिमेंट को डिस्कस करते हैं कि एलिमेंट क्या होते हैं। एलिमेंट हमारे पास ऐसे सब्सटेंसेस होते हैं, element are those substances which are made up of same kind of atom और only one kind of atom. ऐसे सब्सटेंस जो कि सेम काइंड ऑफ एटम से मिलकर बने हों उनको कहा जाता है एलिमेंट। यानी कि एलिमेंट हमारे पास सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ मैटर है। अब हमारे पास जो एलिमेंट है, एलिमेंट को क्लासीफाई किया गया है टू टाइप्स में on the basis of electron. Electron की बेस पे एलिमेंट को टू टाइप्स में क्लासीफाई किया गया है, एक है मेटल और सेकंड वन है नॉन मेटल। अब मेटल क्या है, मेटल की डिफिनीशन देखते हैं। A metal is an element which loss an electron and forms a cation. ऐसे सब्सटेंसेस, ऐसे एलिमेंट जो कि क्या करते हैं, जो कि इलेक्ट्रॉन को लॉस करते हैं और क्या बनाते हैं, कैटाइन यानी कि पॉजिटिव चार्ज बनाते हैं, उन एलिमेंट को कहा जाता है मेटल। अब हम, अब आप देख सकते हैं कि हमारे पास कोई भी एलिमेंट इलेक्ट्रॉन लॉस करने के बाद वो पॉजिटिवली चार्ज क्यों बन जाता है। स्टूडेंट, जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे पास जो न्यूट्रल एटम है वो हमारे पास same kind of electron and proton से मिलकर बना होता है। फॉर एग्जांपल, अगर हमारे पास सोडियम एटम है तो इसमें मौजूद है 11 प्रोटॉन एंड 11 इलेक्ट्रॉन, यानी कि इसमें पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस इक्वल हैं, same charges cancel the effect of each other and then atom as a whole will be neutral. जब हमारे पास कोई भी एलिमेंट इलेक्ट्रॉन लॉस करती है, जैसे कि सोडियम है, जब ये इलेक्ट्रॉन लॉस करेगी तो क्या हो जाएगा, इस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। इस पर पॉजिटिव चार्ज क्यों आएगा? क्योंकि जब न्यूट्रल था तो इसमें 11 प्रोटॉन और 11 इलेक्ट्रॉन थे, लेकिन जब इसने एक इलेक्ट्रॉन लॉस कर दिया तो अब 11 प्रोटॉन है और 10 इलेक्ट्रॉन है। प्रोटॉन पे होते हैं पॉजिटिव चार्ज और इलेक्ट्रॉन पे है नेगेटिव चार्ज। तो अब यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा हो रहे हैं, 10 इलेक्ट्रॉन 10 प्रोटॉन को कैंसिल आउट कर देंगे तो हमारे पास एक प्रोटॉन की प्रायोरिटी हो जाएगी, यानी कि हमारे पास एक प्रोटॉन ज़्यादा हो जाएगा। तो कोई भी एटम जितने इलेक्ट्रॉन लॉस करेगा उस पर उतने पॉजिटिव चार्जेस डेवलप होंगे। अगर कोई एक एलिमेंट एक इलेक्ट्रॉन लॉस करेगा उस पर प्लस वन चार्ज आएगा, अगर वो दो इलेक्ट्रॉन लॉस करेगा तो उस पर <clears throat> प्लस टू चार्ज आएगा। तो मेटल क्या होते हैं? मेटल वो एलिमेंट होते हैं जो कि इलेक्ट्रॉन लॉस करने की एबिलिटी रखते हैं और वो क्या बनाते हैं, वो कैटाइन यानी कि पॉजिटिव चार्ज आयन बनाते हैं। इसके अलावा हमारे पास करेक्टरिस्टिक क्या होती है मेटल की? मेटल की जो सबसे बड़ी प्रॉपर्टी है, जो सबसे बड़ी करेक्टरिस्टिक है वो क्या है कि metals are the good conductor of heat and electricity, यानी कि मेटल जो है वो गुड कंडक्टर है किसके, हीट के और इलेक्ट्रिसिटी के, यानी कि इसको हीट भी किया जा सकता है, इनसे हीट भी पास हो सकती है और ये इलेक्ट्रिसिटी को भी कंडक्ट कर सकते हैं।
सेकंड जो मेटल की प्रॉपर्टी है वो क्या है कि metals are malleable and ductile. Malleable का क्या मतलब होता है? मेलिएबल का मतलब can be drawn into sheets, यानी कि इनकी शीट्स बनाई जा सकती हैं। डक्टाइल का क्या मतलब है? डक्टाइल का मतलब है can be drawn into wire. हमारे पास डिफरेंट मेटल होते हैं, जिस तरह की गोल्ड है, सिल्वर है, कॉपर है, उनकी मुख्तलिफ़ किस्म की शीट, मुख्तलिफ़ किस्म के कॉइन्स बनाई जा सकती हैं। तो इसकी प्रॉपर्टीज़ की क्या कहलाती है? प्रॉपर्टीज़ की मेलिएबिलिटी कहलाती है कि इसको, इसकी मुख्तलिफ़ किस्म की शीट्स बनाई जा सकती हैं। इसके अलावा हम मेटल्स की जो है, जैसे कि कॉपर मेटल है, इसकी वायर्स भी बनाई जा सकती हैं, तो इसकी इस प्रॉपर्टी को कहा जाता है डक्टाइलिटी या डक्टाइल। डक्टाइल का मतलब है कि इसकी हम वायर्स बनाए जा सकते हैं। हमारे पास कॉपर की मुख्तलिफ वायर्स होती हैं। कॉपर क्या है? कॉपर हमारे पास मेटल है। थर्ड प्रॉपर्टी इनकी क्या है कि इनके जो ऑक्साइड और हाइड्रोक्साइड होते हैं वो क्या होते हैं? वो बेसिस होते हैं, यानी कि बेसिक इन नेचर होते हैं। इसके अलावा मेटल जो होते हैं हमारे पास तमाम सॉलिड फिजिकल स्टेट में एग्जिस्ट करते हैं सिवाय मरकरी के, यानी कि मरकरी के अलावा जितने भी मेटल हैं वो रूम टेम्परेचर पे सॉलिड स्टेट में एग्जिस्ट करते हैं सिवाय मरकरी के। मरकरी जो है वो हमारे पास लिक्विड स्टेट में, रूम टेम्परेचर पे लिक्विड स्टेट में एग्जिस्ट करता है। तो ये थी हमारे पास कुछ प्रॉपर्टीज़ ऑफ मेटल की। इसके अलावा हमारे, हमने कहा कि मेटल हमारे पास क्या है, ये इलेक्ट्रॉन लॉस करने की एबिलिटी रखता है, यानी कि एक बनाता है कैटायन, तो इसको इलेक्ट्रोपॉजिटिव भी कहा जाता है। तो अब हम डिस्कस करते हैं कि मेटल का इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर क्या है। The tendency of an element to lose electron and form positive ion is called electropositive or metallic character. किसी भी एलिमेंट की ऐसी प्रॉपर्टी, ऐसी टेंडेंसी, ऐसी सलाहियत जिसमें वो इलेक्ट्रॉन को लॉस करते हैं और वो कैटायन बनाते हैं, इस प्रॉपर्टी को या तो इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर या फिर मेटालिक कैरेक्टर कहा जाता है। जैसे कि हमारे पास सोडियम है, सोडियम इलेक्ट्रॉन लॉस करेगा, एन ए प्लस की फॉर्म में आएगा और एक इलेक्ट्रॉन वो रिमूव कर देगा। कैल्शियम जो है वो ग्रुप टू से बिलोंग करता है, ये दो इलेक्ट्रॉन लॉस करेगा, सी ए प्लस टू की फॉर्म में आएगा और हमारे पास ये दो इलेक्ट्रॉन रिमूव कर देगा। इसी तरह एल्यूमिनियम जो है ग्रुप थ्री से बिलोंग करता है, तीन इलेक्ट्रॉन लॉस करते हुए प्लस थ्री की फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। स्टूडेंट्स, अब हमारे पास जो इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर है, जो मेटालिक कैरेक्टर है, वो डिपेंड करता है इनकी आयोनाइजेशन एनर्जी पे, यानी कि कोई भी एलिमेंट जितना इजीली इलेक्ट्रॉन लॉस करेगा उतना ही वो स्ट्रांगली इलेक्ट्रो पॉजिटिव होगा। जितनी हमारे पास आसानी से वो इलेक्ट्रॉन रिमूव करेगा उसको कम एनर्जी रिक्वायर होगी, तो वो क्या होगा, वो मोर इलेक्ट्रो पॉजिटिव होगा। तो हम कह सकते हैं कि हमारे पास जो इलेक्ट्रो पॉजिटिव कैरेक्टर है और जो आयोनाइजेशन एनर्जी है वो इन्वर्सली रिलेटेड है। अब आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होती है, ये जो आई ई आपको नज़र आ रहा है ये हमारे पास आयोनाइजेशन एनर्जी है। इसको हम डिफाइन कर सकते हैं the amount of energy required to remove an electron from the outermost shell of an element. किसी भी एलिमेंट के आउटर मोस्ट शेल से, वैलेंस शेल से इलेक्ट्रॉन को रिमूव करने के लिए जो एनर्जी रिक्वायर होती है वो एनर्जी क्या कहलाती है, वो एनर्जी आयोनाइजेशन एनर्जी कहलाती है।
अब किसी भी एलिमेंट की आयोनाइजेशन एनर्जी जितनी कम होगी, जितना वो इजीली इलेक्ट्रॉन रिमूव कर जाएगा, वो हमारे पास क्या होगा, वो स्ट्रांगली इलेक्ट्रोपॉजिटिव होगा, यानी कि वो स्ट्रांगली मेटालिक होगा। तो जो आयोनाइजेशन एनर्जी है वो इन्वर्सली रिलेटेड है to the electropositive character. Lower the ionization energy, higher tendency to lose electron and thus they are electropositive. अब हमारे पास मेटल क्या होते हैं? मेटल ऐसे सब्सटेंसेस होते हैं जो कि इलेक्ट्रॉन को लॉस करते हैं, यानी कि जो इलेक्ट्रो पॉजिटिव होते हैं। अब नॉन मेटल क्या होंगे? नॉन मेटल जो होंगे वो मेटल के ऑपोजिट होंगे, यानी कि अगर मेटल इलेक्ट्रॉन को लॉस करते हैं तो नॉन मेटल क्या करेंगे? They have the ability to accept electron in their shell. ये क्या करेंगे? इलेक्ट्रॉन को गेन करेंगे, इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेंगे। चूँकि जब ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेंगे तो इन पे आएगा एन नाइन, यानी कि इन पे नेगेटिव चार्ज। तो नॉन मेटल क्या होते हैं? Those element which have the tendency to accept an electron and form a negative charge particle are known as non metal. अब हमारे पास जो पीरियोडिक टेबल में जो राइट साइड पे मौजूद है वो हमारे पास नॉन मेटल है, और जो राइट सॉरी जो राइट साइड पे मौजूद है वो हमारे पास नॉन मेटल है, और जो लेफ्ट साइड पे मौजूद है हमारे पास मेटल है। जैसे कि फ्लोरीन है, फ्लोरीन ग्रुप सेवन से बिलोंग करता है, इसके वैलेंस शेल में होते हैं सेवन इलेक्ट्रॉन। ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए इसको रिक्वायर है एक इलेक्ट्रॉन, तो ये क्या करेगा? एक इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा और आ जाएगा एफ माइनस की फॉर्म में। क्लोरीन भी ग्रुप सेवन से बिलोंग करता है, ये भी एक इलेक्ट्रॉन गेन करेगा और आ जाएगा सी एल माइनस की फॉर्म में। इसी तरह ऑक्सीजन जो है ये ग्रुप सिक्स से बिलोंग करता है, इसके वैलेंस शेल में होते हैं सिक्स इलेक्ट्रॉन। ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए क्या करेगा? दो इलेक्ट्रॉन गेन करेगा और ओ माइनस टू की फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा। तो मेटल क्या होंगे? मेटल इलेक्ट्रोपॉजिटिव होते हैं, यानी कि वो इलेक्ट्रॉन को गेन करते हैं, जबकि नॉन मेटल क्या होते हैं? वो इलेक्ट्रोनेगेटिव होते हैं, यानी कि वो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करते हैं। अब हम ट्रेंड देखते हैं, वेरिएशन देखते हैं कि हमारे पास जो मेटालिक कैरेक्टर है वो पीरियड में क्या किस तरह चेंज होता है, इसकी वेरिएशन क्या आती है और ग्रुप में इसका क्या ट्रेंड होता है, क्या वेरिएशन होती है। तो हमारे पास जो मेटालिक कैरेक्टर है वो हमारे पास पीरियोडिक पीरियोडिक टेबल में लेफ्ट टू राइट जो है वो डिक्रीज होता है, यानी कि हमारे पास पीरियोडिक टेबल में अगर हम पीरियड वाइज जाएंगे फ्रॉम लेफ्ट टू राइट तो क्या होगा, जब हम पीरियोडिक टेबल में लेफ्ट टू राइट जाते हैं, फॉर एग्जांपल हमारे पास ग्रुप वन है, अब यहाँ से यहाँ की तरफ जाएंगे, लेफ्ट टू राइट जाएंगे तो आप देख सकते हैं क्या हो रहा है, साइज़ जो है वो डिक्रीज़ हो रहा है। यहाँ पे साइज़ ग्रेटर है और यहाँ पे देखें तो साइज़ छोटा हो रहा है। जितना साइज़ छोटा होगा न्यूक्लियस एंड वैलेंस इलेक्ट्रॉन के दरमियान डिस्टेंस कम हो जाता है, यानी कि न्यूक्लियर अट्रैक्शन जो है वो वैलेंस इलेक्ट्रॉन के लिए ज़्यादा हो जाती है। जितनी अट्रैक्शन ज़्यादा होती है वो स्ट्रांगली इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करेगा, तो इलेक्ट्रॉन को रिमूव करना मुश्किल हो जाएगा। जितना इलेक्ट्रॉन को रिमूव करना मुश्किल होगा तो क्या होगा, ज़्यादा आयोनाइजेशन एनर्जी रिक्वायर होगी। चूँकि हमने डिस्कस किया कि आयोनाइजेशन एनर्जी और इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर इनवर्स है, तो अगर एनर्जी इंक्रीज़ होगी तो मेटालिक कैरेक्टर डिक्रीज़ होगा। तो इसी वजह से जब हम लेफ्ट टू राइट जाते हैं पीरियोडिक टेबल में तो क्या होता है हमारे पास मेटालिक करेक्टर डिक्रीज होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास पीरियड टू एंड पीरियड थ्री है। पीरियड टू में जो फर्स्ट मेंबर है लिथियम एंड बेरिलियम, ये क्या है, ये हमारे पास मेटल है। फिर हमारे पास जो बोरॉन है ये मेटलॉइड है, इसका मतलब ये as a metal and non metal both behave show करता है। इसके अलावा carbon, nitrogen, oxygen, fluorine and neon क्या है हमारे पास नॉन मेटल है। तो जो हमारे पास लेफ्ट साइड पे मौजूद है वो क्या है, वो मेटल है, और राइट साइड पे क्या है, ये नॉन मेटल है। तो जब हम पीरियड में लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो क्या होता है, मेटालिक करेक्टर डिक्रीज होता है और नॉन मेटालिक करेक्टर इंक्रीज होता है। यानी कि लेफ्ट टू राइट इलेक्ट्रॉन को रिमूव करना मुश्किल हो जाता है और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन को गेन करना आसान हो जाता है। इसी तरह पीरियड टू में देखें तो सोडियम, मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम क्या है, ये मेटल है, सिलिकॉन मेटलॉइड है और बाकी क्या है, फॉस्फोरस, सल्फर, क्लोरीन और आर्गन हमारे पास क्या है, ये नॉन मेटल है। तो हमारे पास पीरियोडिक टेबल में जब हम लेफ्ट टू राइट जाएंगे तो क्या होता है, मेटालिक करेक्टर डिक्रीज होता है और नॉन मेटालिक करेक्टर इंक्रीज होता है due to decrease in size and increase in ionization energy. इसी तरह जब हम ग्रुप में जाएंगे फ्रॉम टॉप टू बॉटम, तो टॉप टू बॉटम क्या होता है, हमारे पास साइज इंक्रीज होता है। अगर हम टॉप टू बॉटम देखें तो हमारे पास जो फर्स्ट मेंबर होते हैं at the top of the group होते हैं उनका साइज़ छोटा होता है और जो लोअर मेंबर होते हैं जो बॉटम में होते हैं उनका साइज़ बड़ा होता है। तो डाउन द ग्रुप क्या होता है, साइज़ इंक्रीज होता है, जिसकी वजह से न्यूक्लियस एंड वैलेंस शेल के दरमियान डिस्टेंस ज़्यादा हो जाता है, यानी कि जो न्यूक्लियर अट्रैक्शन है वो वीक पड़ जाती है। तो इस तरह से इलेक्ट्रॉन को रिमूव करना आसान हो जाता है। तो डाउन द ग्रुप हमारे पास क्या होता है, आयोनाइजेशन एनर्जी डिक्रीज होती है, साइज इंक्रीज होता है और मेटालिक करेक्टर भी हमारे पास इंक्रीज होता है। तो स्टूडेंट हमारे पास जो मेटालिक करेक्टर है वो डिपेंड करता है साइज़ और आयोनाइजेशन एनर्जी पे। साइज़ जितना छोटा होगा ज़्यादा एनर्जी रिक्वायर होगी इलेक्ट्रॉन को रिमूव करने के लिए, तो हमारे पास मेटालिक करेक्टर क्या होगा, वो डिक्रीज होगा। जबकि साइज़ जितना बड़ा होगा, डाउन तक जब आते हैं तो साइज़ बड़ा होता है, साइज़ जितना बड़ा होगा न्यूक्लियर अट्रैक्शन वीक होगी, इलेक्ट्रॉन को रिमूव करना आसान होगा, आयोनाइजेशन एनर्जी कम रिक्वायर होगी और हमारे पास मेटालिक करेक्टर इंक्रीज होगा। आप ग्रुप में देख सकते हैं, हम हमारे पास ग्रुप फोर और ग्रुप फाइव का कंपैरिजन देखें। ग्रुप फोर में जो फर्स्ट मेंबर है हमारे पास, जो टॉप पे मेंबर है वो हमारे पास कार्बन है, जो कि क्या है, जो कि नॉन मेटल है। उसके बाद सिलिकॉन और हमारे पास जर्मेनियम है, ये हमारे पास मेटलॉइड है, जबकि टिन और लेड हमारे पास मेटल है। तो हम देख सकते हैं कि टॉप टू बॉटम क्या हो रहा है, नॉन मेटेलिक करेक्टर डिक्रीज हो रहा है और मेटेलिक करेक्टर इंक्रीज हो रहा है। जो मेंबर टॉप पे होते हैं, टॉप ऑफ द ग्रुप होते हैं, वो हमारे पास लीस्ट मेटेलिक होते हैं, जो कि डाउन द ग्रुप होते हैं वो हमारे पास मोस्ट मेटेलिक या ज़्यादा इलेक्ट्रो पॉजिटिव होते हैं। इसी तरह ग्रुप फाइव में देख सकते हैं नाइट्रोजन और फॉस्फोरस हमारे पास नॉन मेटल है, आर्सेनिक और एंटीमनी हमारे पास मेटलॉइड है, जबकि बिस्मथ हमारे पास क्या है, ये हमारे पास मेटल है। तो स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हमने डिस्कस किया कि मेटल्स क्या होते हैं, इलेक्ट्रोपॉजिटिव करैक्टर और इलेक्ट्रोनेगेटिव करैक्टर को डिस्कस किया। इसके साथ साथ हमने डिस्कस किया कि जो इलेक्ट्रोपॉजिटिव करैक्टर है वो किस तरह से वेरी होता है, किस तरह से चेंज होता है across the period and across the group. शुक्रिया।